बुद मॉर्निंग क्लास 6, this is our English book, Real English, a multi-skilled language course So students, last class में हमने डिस्कस किया था, vocabulary section, कौन से chapter का? Chapter number 8, Candy Jane and Professor Bogal तो इसका हमने डिस्कस किया था, vocabulary section और मैंने आपको बोला था कि इनको learn करेंगे और यह जो words हैं, इनको भी आप अच्छे से learn करेंगे और new sentences भी भना के देखेंगे हैं तो अब हम डिस्कस करते हैं grammar section को तो यहाँ हम क्या डिस्कस करेंगे? Articles, article क्या होता है? A, N और दा, यह तीन article होती हैं हमारे English में जिसमें से A और N जो होता है, यह indefinite article होता है, जबकि दा होता है definite article अभी indefinite और definite का क्या मतलब है? Indefinite article वो होता है जब हम किसी चीज़ के बारे में sure नहीं होते हैं पर A का मतलब क्या होता है? एक इसलिए हम A और N को use करते हैं singular के साथ जबकि दा जो हमें पता है कि यह सिर्फ एक ही है, किसी एक specific है, एक particular चीज़ के बारे में बात हो रही है तो हम वहाँ पे क्या use करते हैं? दा यूज करते हैं तो देखते हैं इसको detail में कि आर्टिकल क्या होते हैं Read the following passage, paying attention to the use of A and A and A and दा तो यह passage को पढ़ो और इसमें ध्यान दो A and और दा का किस तरीके से use किया गया है Tom Harris was a very intelligent boy of 12 He was from the equator One year he decided to visit the United States of America While he was there, he saw an asteroid pass very close to the earth It was a wonderful sight and he saw it without using a telescope It was after many years that an asteroid had passed by the earth this close It was this clear because its path was closer than the position of many telecommunication satellites A scientist at the Montgomery Observatory explained the uniqueness of this event as one of the rare events Since they occur only once in approximately a thousand years When Tom Harris heard this news later, he was very glad that he could be a witness to such an event तो यह थी हमारी हमारा आर्टिकल अब हम इसको ध्यान से देखते हैं दोबारा से इस पैसेज को Tom Harris was a very intelligent boy of 12 तो Tom Harris एक बहुत ही बुद्धिमान बच्चा था केवल बारा वर्ष का A very, a use हुआ एक, एक के लिए हमने use करा वैर, ठीक है? एक चीज़ और समझेंगे आर्टिकल के बारे में A, E, I, O, U ये सब क्या है? आप सभी को पता है, आप सभी कह दोगी मैं यह है वाल्स और इसके अलाव़ जितने भी alphabet बच गए, वो सब क्या है हमारे consonants, है न? तो वाल्स के साथ हम क्या use करते हैं? जहां भी आया vowel, vowel sound आ गया तो हम use करेंगे N, इनके साथ हम use करेंगे N, और जब आया इनके अलावा कोई भी sound तो उसके साथ हम use करेंगे A, ठीक है? A और N का use करने का तरीका क्या रहेगा? जब वाल्स का sound आएगा, जरूरी नहीं है कि A लिखाया है, तो हम N ही लगाएं ठीक है? बट, U लिखाया है, तो जरूरी नहीं है N लगाएं बट, sound U, य का sound होना चाहिए तो हम N लगाएंगे clear है? तो देखती हैं तो very intelligent जैनके बहुत बुद्धिमान बजा था तो A लगाया हमने साथ में He was from the equator अब हमने दा क्यों लगाया? क्योंकि equator एक ही है अर्थ को बीच से जो cut करती है, लाइंड वो equator होती है तो वो कहाँ ऐसा था? equator से और हमें clearly पता है equator कहाँ है इसलिए हम क्या यूज़ करेंगे? दा, जो चीज़ certain है, fix है, definite है उसके साथ हम दा यूज़ करते है One year, he was decided to visit the United States of America United States of America के साथ हमने दा क्यों लगाया? क्योंकि ये एक particular place है ठीक है? Place के साथ, क्योंकि एक fixed name है तो हमने क्या लगाया? दा लगाया कि एक बार, he was from the equator वो equator से था और उसने एक साल decide क्या ये चीज़ सोची कि वो United States of America गूमने जाएगा While he was there जब वो वहाँ था He saw an asteroid pass very close to the earth He saw an asteroid मैंने आपको बोला जहां भी अ का sound आया वहाँ हम क्या यूज़ करेंगे? ठीक है? और यहाँ यूज़ हुआ दा क्योंकि एक ही है हमारी प्रित्वी और दूसरी तो कोई प्रित्वी नहीं है ना तो इसलिए हमने इसकी साथ क्या यूज़ किया? दा तो जब वो वहाँ था उसने एक asteroid देखा था जो कि अर्थ के बहुत ही पार्स था It was a wonderful sight and he saw it without using a telescope अब देखो यहाँ भी अ यूज़ यह एक महत्वपूर ने यह शांदार नजारा था और उसने इस नजारे को बिना किसी telescope की मदद की देखा यूज़ अ क्योंकि टैलिसकॉप टी आया जो कि कैसा साउंड हो गया कॉंसनेंट का साउंड हो गया और कॉंसनेंट के साथ हम क्या यूज़ करते हैं अ का इसलिए हमने यहाँ ए यूज़ किया और यहाँ भी डब्ली के है व का साउंड कैसा है कॉंसनेंट तो ए यूज़ किया यह बहुत सालो बात हुआ था जब कोई एस्टरोइड गुजरे अर्थ की बहुत करीब से अर्थ क्योंकि फिक्स है तो इसलिए हम यहाँ दा यूज़ कर रहे हैं और अ का साउंड आ गया है तो हम एन यूज़ करेंगे अब यहाँ यूज़ क्यों हुआ दा यूज़ क्यों नहीं हुआ आप सुछ रहे होगे कि ऐस्टरोइड भी तो एक ही है पर कुकि ऐस्टरोइड बहुत सारे होती है और कौन से वाला ऐस्टरोइड उसको नहीं पता तो हम इसलिए क्या यूज़ कर रहे हैं ठीक है इड वोस दिस क्लियर बिगॉज इट्स पाथ वह लोस तो वो इतना साफ इसी लिए दिखा क्योंकि वो बहुत पार्स था किसके टयाली कममिनिकेशन सेटिलाइट के बहुत ही करीब था दा पोजेशन जो ट्याली कमयनिकेशन सेटिलाइट की पوجेशन है वह तो वही रहेगी है ना उसमें तो कोई चेंज नहीं आएगा इसलिए दा हमें पता है कौन से सैटलाइट की टेली कम्मिनिकेशन सैटलाइट की इसलिए हमने क्या यूज़ किया दा यूज़ किया अब यूज़ किया हमने दा क्योंकि Montgomery Observatory एक प्लेस है और हमें यह पता है कि एक ही प्लेस है तो इसलिए हमने यूज़ किया फिक्स के साथ दा का एक्स्प्लेंड दा यूज़ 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 हो गई जो अपने आप में ही यूज़ है उसके साथ हम क्या यूज़ करते हैं दा यूज़ चीज़ हो के लिए ठीक है जो फिक्स है तो एक साइंटिस्ट जो कि कहां का था मौन्टगमेरी अब्जरवेटरी का उसनी ये चीज़ explain करी the uniqueness of this event यह ये इवेंट कितना यूज़ था यनकी regular नहीं था पहली बार हुआ था as one of the rare events जो की rare events में से जो कभी कबार हो ऐसे events में से एक था तो rare जो चीज कभी कबार हो और वो certain ही होगी जो कभी कभी होगी जो चीज रोज होगी वो तो certain नहीं हो जाएगी है ना तो इसलिए हम यहाँ यूज कर रहे हैं the since they occur only once in approximately a thousand years क्योंकि वह appear होते हैं दिखाई देते हैं हजारों सालों में एक बार thousand years के साथ इसलिए और यूज किया और एक बार यूज करना था हमें तो और चीज है when Tom Harris heard this newsletter जब Tom Harris ने इस newsletter के बारे में सुना he was very glad that he could be a witness to such an event तो वो बहुत खुश हुआ उसको बहुत कर हुआ कि वो एक गवाव बन सका इस event का तो यहाँ वी का साउंड आ गया है ना witness तो यूज करेंगे और ए का साउंड आया event तो यहाँ पर हमने एन यूज किया clear है you are familiar with the use of a and and the तो आपको पहले ही आपने a and और दा के बारे में सुना होगा कैसे यूज करते हैं ये भी पढ़ा होगा they are the articles in English ये English के articles है a and and are called the indefinite articles तो यह हमने already discuss कर दिया है कि a और n indefinite articles है और the definite article कहलाता है ठीक है अब हम देखते हैं use of a and n की a और n का हम use कहां कहां करते हैं we use a or n before singular countable nouns when it is not important for us to know which particular thing or person we are talking about तो हम use करते हैं a or n का singular countable noun के आगे जब हमें ये ना पता हो या जरूरी भी ना हो पता करना कि हम किस के बारे में बात कर रहे हैं किस चीज के या किस आदमे के ठीक है हम किसी के बारे में बात कर रहे हैं पर उसका जानना इतना जरूरी ना हो या वो बहुत कोई famous चीज ना हो कोई एक ही चीज ना हो countable हो तो हम use करते हैं a और n का for example while he was there he saw an asteroid pass very close to the earth तो यह इस passage में से ही लाइन ली है जब उसके बहुत पास था he was an he saw an asteroid तो उसने एक asteroid देखा अपने अर्धरती के पास से गुजरता हुआ तो हमने यहां use किया n tom harris saw an asteroid and he did not know that it was a special asteroid until later तो tom harris ने एक asteroid देखा था और उसको नहीं पता था कि वो इतना खास asteroid है बात तक नहीं पता चला था तो इसलिए वो an use करी ठीक है वहां पे क्योंकि वो एक fix चीज नहीं थी एक certain चीज नहीं थी कोई भी asteroid ठीक है एक asteroid देखा तो इसलिए वहां पे क्या use क्या है and जब उस asteroid का नाम पता होता उसे तो एक particular हम दा use कर लेते हैं it was a wonderful sight तो a wonderful sight it was one of the wonderful sights में से एक थी इसलिए हमने a use क्या we use a before words beginning with consonant sound तो जो words शुरू होते हैं consonant sound के उनके आगे हम यूज करते हैं a का और and and before words beginning with vowel sound तो जहां vowel sound आता है वहां हम यूज क्या करते हैं and यूज करते हैं a witness an event तो व का sound आया तो हमने क्या यूज कर दिया a यूज क्या e का sound आया a e तो हमने यूज करा an clear है यहां तक आगे discuss करते हैं we choose a or n based on the sound the next word begins with तो हम a और n को किसी साब से choose करते हैं जो next letter का sound होता है sound के basis पे and not the letter letter नहीं देखेंगे कि a e i o u में से आया है या कुछ और है हम किसी इसका ध्यान देखेंगे कि उसका sound कैसा है so we have examples like तो हमारे पास कुछ है example है जैसे an honest girl तो n हमने यूज किया h के साथ पर sound कैसा आ रहा है o का sound आ रहा है honest बोलते है honest नहीं बोलते हम इसे ठीक है अब देखो एक चीज़ और n r हम इसे r बोलते हैं हार नहीं बोलते हावर नहीं बोलते है न तो sound कैसा है sound के हिसाफ से depend करेगा कि हम n यूज करेंगे या a यूज करेंगे n mp mp तो आप कहोगे कि n यूज किया है m के साथ a आना चाहिए था पर mp a का sound आया है और a का sound आया है तो हम क्या यूज कर रहे है n तो clear है देखो यहां तीनों ही ऐसे word हैं जो कि अगर letter देखेंगे हम तो हमें लगेगा कि यह consonant sound है है न कि h h m तो consonant के साथ हमने लगा दिया क्या यह लगा दिया पर नहीं यहां पे इसका sound क्या है honest r m m m ठीक है न तो उस बेशिस पे हम यूज करेंगे article कौन सा हैगा आगे चलते हैं देखते हैं दा कहां कहां यूज होता है we use the plus noun when we know that we are talking about a specific thing or person जब हम जानते हों कि हम किसी specific thing या person के बारे में बात कर रही हैं तो हम क्या यूज करते हैं दा का यूज करते हैं noun के साथ जैसे we also use the before इसके साथ साथ हम दा कहां यूज करते हैं name of rivers, ocean and seas तो जैसे the nile, nile river के बारे में हमने पढ़ा भी यह है न the pacific तो यह ocean है तो हमें जिनके बारे में पता हो जो एक fixed चीज हो जिसका एक वही मतलब जैसे बोला राम तो कोई भी राम हो सकता है जब बोला भधवा राम तो वह एक ही है ना तो इस हिसाब से point of the globe, globe का कोई point जैसे equator, north pole, south pole इस तरीके से या फिर कोई geographical area हो गया the middle east, the west, the south इस तरीके से desert, forest, gulfs and peninsulas for example the sahara, the peninsular gulf, the black forest, the abrian peninsula इस तरीके से नाम जो की specific हो he was from the equator, जैसे कि हमने देखा तर पीछे passage में the equator आया, तो equator के साथ हमने the use क्यों क्या क्योंकि वो एक point on the globe, globe के ओपर एक point है, है ना, इसी दिए a scientist at the Montgomery Observatory, तो in this sentence, the refers to a non-place and not just an observatory, तो ऐसी सिर्फ यह नहीं था कि कोई जाजपरताल करने की जगह है, वो एक particular जगह का नाम बता रहा है, Montgomery की बात कर रहा है, इसलिए हमने the use क्या, we use the before a superlative adjective, हम दा का superlative adjectives के साथ भी use करते हैं, उससे पहले भी use करते हैं, जैसे रागाव is the best basketball player in our school, तो जब हम एक को सबसे ज़्यादा अच्छा दिखाते हैं, तो उसके लिए भी हम क्या use करते हैं, दा का use करते हैं, when not to use an article, अब ये तो हमने पढ़ा कि a, n दा का कहां कहां use करते हैं, अब हम क्या पढ़ेंगे, कहां कहां हम a, n और दा का use नहीं करें, जैके न, तो देखते हैं, we do not use the article a और n with plural and uncountable noun, तो हम plural और uncountable noun के साथ a और n का use नहीं करेंगे, यह हमने already discussed भी क्या था, कि plural, क्योंकि a का मतलब क्या है, a, one, n का मतलब भी one है, है न, तो हम plural के साथ क्या से use कर सकते हैं, plural तो एक से जादा हो गए, तो एक के लिए ही तो हम one का use करेंगे, a का use करेंगे, n का use करेंगे, तो plural के साथ या फिर uncountable जिसको हम गिन नहीं सकते, उसके साथ हम a और n का use नहीं करेंगे, जैसे a rivers, rivers plural हो गया, एक river होता तो a river बोल देते, पर rivers के साथ हम a नहीं लगा सकते, a water, water एक कभी हो सकता है, क्या आप उसे measure कर सकते हैं कि ये एक water है, similarly evenings, अगर एक evening की बात होती तो an evening लगा देते, पर एक से ज़्यादा evening की बात हो रही है, तो evenings के साथ हम an का use नहीं करेंगे, electricity, एक बिजली, दो बिजली, ऐसे तो नहीं, one electricity, two electricity, ऐसे नहीं बोलते, तो an use नहीं होगा, ठीक है, plural और uncountable के साथ, a और an का use नहीं होगा, we do not use any article when we are talking about things in general, जब हम generally किसी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, तो a और an का use नहीं करते, जैसे, do you like ice cream, तो आप ऐसे बोलो कि क्या तेको ice cream पसंद है, क्या तुम्हे ice cream पसंद है, तो हम do you like the ice cream, an ice cream, a ice cream, इस तरीके से use नहीं करेंगे, हम direct बोलेंगे, do you like ice cream, इसी तरीके से roses are my favorite flowers, तो roses के साथ हम दा नहीं लगाएंगे, generally बात कर रहे हैं कि roses मुझे मेरे favorite पसंदिदा, फूल है, ठीक है, आगे दे sports के साथ में, और academic subject, academic subject कौन से हो गए, Hindi, English, Math, Science, यह सब जो भी आप करते हैं, तो किसी भी sports के आगे, और academic subject के आगे, हम किसका use नहीं करते हैं, article का use नहीं करते हैं, जैसे, सुधीर is good at the chess, the chess नहीं आएगा, simple chess यूज़ करेंगे, but he failed the physics at school, तो physics के साथ भी दा नहीं आएग तो हम direct बोलेंगे, दा का use नहीं करेंगे, या कोई भी article use नहीं करेंगे, ठीक है, तो अब है exercise, exercise देखते हैं, use the appropriate article, a, n और दा, तो a, n दा फिल करना है, और mark करना है, dash, where no article is required, जहाँ पर article की जरुत नहीं है, बहाँ पर हम क्या mark कर देंगे, dash use कर देंगे, ठीक है, जैसे, मिफिल कैफे is dash less expensive than Gordon's restaurant food galore, तो देखो, यहाँ पर comparison हुआ है, तो दा लगाने की हमें, a लगाने की, n लगाने की जरुत नहीं है, simply हम इसको dash लगा देंगे, ऐसे ही सही है, यह, मिफिल कैफे कम खर्चीला है, किस से comparison में, Gordon's restaurant food galore के comparison, चीक है, this lively cafe has dash two floor, तो इसके, दो floor है, simple बात हो रही है, तो two के साथ हमें, a लगाने की जरुत नहीं, ठीक है, on dash first level, आप first level की बात कर रहा है, तो first level की बात करेगा, तो यह specific हो गया, और specific होते ही हमने क्या लगाया, दा लगाया, on the first level, is where you can place your order, तो first level पे आप अपना order प्लेस कर सकते हैं, dash choice of food is vast, तो यहाँ, खाने की choice बहुत variety है, बहुत बड़ी है, फेलाव काफी जादा है, तो काफी variety का आपको खाना मिल जाएगा, काफी choices हैं, तो इसलिए हम यूज करेंगे, दा, ठीक है न, the choice of food is vast, आगे देखते हैं, they serve many types of dash coffee and tea, tea next page पे है, तो देखो, बहुत प्र क्या करते हैं, serve करते हैं, तो simple बात है, तो इसमें हम कोई भी आर्टिकल यूज नहीं करेंगे, तो dash लगा देखे हैं, ती तक हमने discuss कर लिया है, आप चलते हैं, आगे, they have dash chicken sandwiches with a variety of seasoning, तो उनके पास बहुत सारे chicken sandwiches की variety है, seasoning के साथ, तो simple बात है, तो हम dash का यूज करेंगे, य बहुत, काफी सारे चीज़ों में से एक की बात हो रही है, तो हम इसलिए, और का यूज करेंगे, ठीक है, for dash vegetarian, they offer many type of dishes, spring rolls, vegetables, sandwiches and pakोडा, तो यहां पे वो कह रहा है, कि जो vegetarian लोग हैं, उनके लिए बात कर रहा है, तो common बात है, कोई खास बात नहीं है, तो हम यहां भी बहुत तरीके के पकवान, जैसे की spring roll, vegetable sandwiches, और पकोडा, इस तरीके से, ठीक है, for dash dessert, you can choose from patties force, to pastries of different flavors, तो यहां पे हम क्या यूज करेंगे, वो कह रहा है, कि for dessert, अब dessert की choice बता रहा है, मीठे में, तो for da, यूज कर देंगे, है ना, एक particular choice के बार में, में बता रहा है, तो हमने कहिए उसकिया, दाय उसकिया, आगे, simple sentence की, पैटी, पैटी, फोर से लेके, पैस्ट्री, तक बहुत फेर, वेराइटी में, material एवलेबल है, dessert एवलेबल है, और different flavors में, एवलेबल है, next sentence देखते है, dash menu changes every alternate day, तो हर दूसरे दिन, जो menu है, वो change होता ह है, तो इसलिए हमने menu की बात, एक particular cheese, वहां का menu का है, उसके बारे में बात कर रहे है, इसलिए हमने क्या उसकिया, दाय उसकिया, चिक है, next देखते है, dash, chefs of dash, Maffer cafe, are very cheerful about maintaining dash quality of the food, तो वहां के chef की बात हुई है, particular वही के chef, तो इसलिए हमने उसकिया, the chef of, और मैं फिर cafe की ही बात कर रहे हैं, तो हमें बार बार मेंशन करने की जरुरत नहीं है, are very cheerful about maintaining, क्या maintain करने के लिए, वहां की quality, तो इसलिए, दाय उसकिया, the quality of the food, ठीक है, आगे देखते है, dash second floor, second floor has nice cozy sitting arrangement, second floor पे क्या है, अच्छा खासा sitting arrangement है, there are dash sofas and dash bean bags to relax, तो वहां क्या है, sofas है और bean bags है, तो कुछ ऐसी बड़ी बात नहीं है, फिल नहीं करेंगे कुछ भी, ठीक है, there is also dash divan to sit on, तो वहां पे एक divan भी है, तो अ का यूस करेंगे, ठीक है, ना, बैटने के लिए एक divan भी है, there is dash old jukebox, which plays music, तो एक jukebox भी है, पुराना, O, O का sound है, A, E, I, O, U, O क्या होता है, vowel sound है, तो हम क्या use करेंगे, एन का use करेंगे, ठीक है, an old jukebox है, जो की गाने बजाता है, there is dash big bulletin board, where people can stick message, तो एक बड़ा सा bulletin board है, तो A use करेंगे, ठीक है, बी, यानि की ब का sound है, जो के consonant है, तो हमने कहिए उस किया, A, तो आगे चलते है, there is even computer, where you can do your work, तो computer भी है, वहाँ है, computer भी है, जहाँ पर आप अपना काम कर सकते हैं, तो क्या जाएगा, A, क्योंकि यहाँ पर कैसा word है, यह consonant sound आ रहा है, computer, ठीक है, it's dash place, where you can relax and meet your friend, यह ऐस एक एसी जगह है, जहाँ आप अपने दोस्तों से मिल सकते हैं, और रिलक्स कर सकते हैं, तो it's a place, चिक है, उसके बाद, it's dash kind of place, where you can go every day after work or school, तो यह ऐसी जगह है, it's the, उस प्रकार की जगह है, यह, तो एक famous, मतलब एक particular place के बारे में बात ही है, कि यह उस जगह में से, जह आपको clearly समझ में आया होगा कि A, N और दा का हम किस तरीके से use करते हैं, यहाँ भी हमें क्या करना है, A, N, N, दा का use करना है, in blanks में, तो देखते हैं, UN official, तो officials की बात हो रही है, है न, तो हम क्या use करेंगे, दा, वहाँ के, UN के official की बात हो रही है, तो दा, CNN program, एक program है, CNN program TV प करेंगे, N, D TV reporter, एक N, D TV reporter की बात हो रही है, तो N, N, N का sound आया है, याने की, क्या use करेंगे हम, N का sound कैसे आ रही है, N, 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 है न, तो O का sound आते ही, क्या हो गया, यह vowel sound हो गया, और इसके साथ हमने क्या लगाया, N, D TV reporter, next देखते हैं, डैश, हिंदुस्तान, टाइम्स, त एक पर्टिकुलर चीज है, तो इसलिए हमने इसके आगे क्या लगाया, दा यूज किया, ठीक है, न, दा हिंदुस्तान, टाइम्स, नेक्स, डैश, एक एक्सरे की बात हो रही है, तो हम यहाँ, ए, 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 एक्स, एक्स, ए से sound स्टार्ट हो रही है, इसका तो हम इसके यहा यूज करेंगे, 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 यूज ही देखा हमने कि हाँ फर्स लेटर क्या है हम यह देख रहे हैं कि इसका साउंड कैसा है जैसे नेक्स देखें तो एट एडवल पी वाई है एपी बेड है ना पर है क्या है अगर आप कहोगे कि यह हमने पीछे यहां देखा था एसा के साथ हमने यूस कि इसको threshold हमने यूस कियां और यूसा जडरूरी नहीं इक हमेशा न आइ यहां पर क्या से साउंड है और यूस करते हैं और नेक्स है यू-ë-f-o UFO UFO भी क्या हो गई एक organization हो गई तो हमने इसके साथ क्या उपिया दा यूजट किया और नेक्स्ट वां था ada desert ये भी एक particular desert का नेम हो गया तो हम इसके साथ भी क्या उपिया उसके करेंगे डा का उसका है तो यह है हमारे चाले था के फिल Poem No. 9 discuss करेंगे Self-Contain ठीक है So that's all for today Thank you and have a nice day